नमस्कार, मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूं। चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आप YouTube में नया चैनल बना सकते हैं। यदि आपका पहले से एक चैनल बना हुआ है ईमेल आईडी में, तो उसमें किस प्रकार से दूसरा चैनल को ऐड कर सकते हैं, चलिए आपको कंप्लीट प्रोसेस बताते हैं। उसके लिए आप क्रोम ब्राउज़र को यूज कर सकते हैं। तो क्रोम ब्राउज़र को आपको ओपन कर लेना है, देखिए इस प्रकार से। तो क्रोम ब्राउज़र को जब ओपन कर लेते हैं तो इसमें आपको टाइप करना है स्टूडियो डॉट इस इस टाइप से आपको कंप्लीट एड्रेस टाइप करना है, studio dot YouTube dot com. देखिए इस प्रकार से आपको टाइप करना है। तो इसमें जो है, इसमें आपको कंप्लीट एड्रेस जो है इसमें आपको टाइप करना है। तो देखिए जैसे ही आप कंप्लीट एड्रेस टाइप कर स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम जैसे ही टाइप करते हैं तो देखिए इस प्रकार से एक ऑप्शन आपको आ जाता है। तो यहाँ पर नीचे में देखिए कंटिन्यू टू स्टूडियो आपको नीचे में एक ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको टैप करना है। अगर यदि आप गेट the app में अगर यदि आप टैप करते हैं तो आपका अगर यदि मोबाइल में स्टूडियो ऐप अगर यदि इंस्टॉल है तो वो ओपन हो जाएगा, तो वहाँ से आपका जो नया चैनल है वो नहीं बन पाएगा। इसलिए आपको कंटिन्यू टू स्टूडियो में नीचे में यहाँ पर आपको टैप करना है। इसमें जैसे ही टैप करते हैं तो देखिए इस प्रकार से आपको इंटरफेस मिल जाता है यहाँ पर देखिए। तो अब जो है न्यू चैनल ऐड करने के लिए आपको नीचे में देखिए एक सेटिंग का आइकॉन मिल जाता है, देख सकते हैं इधर जो लेफ्ट साइड नीचे कॉर्नर में देखिए यहाँ पर जो है एक सेटिंग का आइकॉन आपको मिल जाता है। नीचे में देखिए सेटिंग का एक आइकॉन मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको टैप करना है। देखिए एक सेटिंग का आइकॉन मिल जाता है एकदम नीचे में लेफ्ट साइड कॉर्नर में नीचे में देखिए यहाँ पर आता है, तो यहाँ पर जो है आपको टैप कर देना है एक बार। तो इसमें जैसे ही टैप करते हैं तो देखिए इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ पर एक न्यू टैब जो है ओपन हो जाता है। देखिए तो यहाँ पर क्या करना है, आपको चैनल्स में आ जाना है। देखिए यहाँ पर चैनल का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ चैनल में आपको टैप कर देना है। तो चैनल में जैसे ही टैप करते हैं तो अब देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको मिल जाता है, बेसिक इन्फो, एडवांस सेटिंग। तो यहाँ पर जो है सेकंड वाला ऑप्शन, बीच वाला जो ऑप्शन है इसमें आपको जाना है, एडवांस सेटिंग में आपको जाना है। यहाँ पर जाने के बाद देखिए आपको थोड़ा नीचे आ जाना है, इसी में स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। तो यहाँ पर देखिए मैनेज यूट्यूब अकाउंट, तो यहाँ मैनेज यूट्यूब अकाउंट में आपको टैप करना है। तो इसमें जैसे ही टैप करते हैं तो एक बार आपका जो यूट्यूब ऐप है वो ओपन होगा, उसके बाद फिर से यहाँ पर रीडायरेक्ट होके आपका ये पेज ओपन हो जाएगा। देखिए तो इस पेज में देखिए यहाँ पर जो है आपको ऐड और मैनेज your channels का एक ऑप्शन मिल जाता है, देख सकते हैं यहाँ पर जो है। तो यहाँ पर आपको टैप करना है ऐड और मैनेज your channels, तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है। तो यहाँ पर जैसे ही टैप करते हैं तो आपका जो भी चैनल्स बना हुआ है इस ईमेल में सारा चैनल्स देखिए इस प्रकार से आपका ओपन हो जाता है। तब यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल जाता है, देखिए क्रिएट ए चैनल का। देखिए यहाँ पर जो है एक ऑप्शन मिल जाता है क्रिएट ए चैनल, तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है क्रिएट ए चैनल। यहाँ पर जैसे ही टैप करते हैं तो देखिए जो है आपको नया पेज जो है एक ओपन हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से।
तो यहाँ पर अगर यदि आपको कुछ इस प्रकार से वाइट दिख रहा है, देखिए यहाँ पर कुछ ऑप्शन नहीं दिख रहा है, तो इसमें क्या करना है आपको, राइट में देखिए जो है ऊपर में राइट साइड में ऊपर वाला जो थ्री डॉट मेन्यू है यहाँ पर आपको टैप करना है और इसको आपको डेस्कटॉप मोड कर देना है। देखिए इस प्रकार से, तो इसको जैसे ही डेस्कटॉप मोड कर देते हैं तो देखिए आपको आपके पास देखिए यहाँ पर जो है ऑप्शन आ जाता है ऐड चैनल नेम। तो अब यहाँ से जो है आपका नया चैनल ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर जो भी आप नाम रखना चाहते हैं चैनल का यहाँ पर आप रख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है एक चैनल हम बना देते हैं। देखिए चैनल का नेम जो है हम डालते हैं अनबॉक्सिंग स्ट्रीट, इस टाइप से एक हम चैनल यहाँ पर बना के आपको दिखाते हैं। देखिए अनबॉक्सिंग स्ट्रीट यहाँ पर जो है हम अपना चैनल का नाम रख रहे हैं। आपको जो नया चैनल आप बना रहे हैं उसका जो भी नेम आपको रखना है यहाँ पर आपको उस नेम को टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ टर्म एंड कंडीशन है तो इसको आपको एग्री करना होगा, तो यहाँ पर आपको टिक लगा देना है इस प्रकार से। देखिए उसके बाद यहाँ पर देखिए क्रिएट का ऑप्शन मिल जाता है, तो क्रिएट में आपको टैप कर देना है। तो क्रिएट में जैसे ही टैप करते हैं तो देखिए एक जो है नया पेज फिर ओपन हो जाता है यहाँ पर। देखिए तो पेज को आपको यहाँ पर ओपन होने देना है। देखिए पेज जो है न्यू पेज एक ओपन हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर जो है आपका चैनल बन जाएगा। देखिए चैनल यहाँ पर बन चुका है। उसके बाद जो है अब आपका जैसे ही आप यूट्यूब खोलते हैं तो वहाँ पर स्विच करके आप जा सकते हैं इस चैनल में। तो अब जैसे नया चैनल बन गया, यदि इसमें आप चाहते हैं कि ऐड करना है आपको इसका जो चैनल का यदि आइकॉन आप कुछ देना चाहते हैं, वाल लगाना चाहते हैं चैनल का, कस्टमाइज चैनल का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर कस्टमाइज चैनल में आपको एक बार टैप कर देना है। तो इसमें जैसे ही कस्टमाइज चैनल में अगर यदि आप टैप करते हैं तो देखिए यहाँ पर जो है रिटर्न टू स्टूडियो का एक ऑप्शन मिल जाता है नीचे में, स्विच अकाउंट के नीचे में। तो यहाँ रिटर्न टू स्टूडियो में आपको एक बार टैप कर देना है। तो इसमें जैसे ही टैप करते हैं तो देखिए वेलकम टू यूट्यूब स्टूडियो, तो इसमें आपको कंटिन्यू में यहाँ पर टैप कर देना है। तो यहाँ पर देखिए एक जो है आपको यहाँ पर देखिए एक आइकॉन मिल जाता है, मैजिक छड़ी टाइप का देखिए एक आइकॉन यहाँ पर मिल जाता है। देखिए यहाँ पर ये कस्टमाइज का ये ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको एक बार टैप कर देना है। देखिए लेफ्ट साइड में मेन्यू ऑप्शन में मिल जाता है, कस्टमाइज का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको एक बार टैप कर देना है। अब यहाँ पर देखिए आप जो है अपना चैनल का सारा चीज़ यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है लेआउट का, उसके बाद सेकंड ऑप्शन है ब्रांडिंग का। तो यहाँ ब्रांडिंग में आपको आ जाना है। ब्रांडिंग में आने के बाद यदि आप चैनल का आइकॉन लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर जो है चैनल का जो पिक्चर है वो यहाँ पर आप अपलोड का ऑप्शन देखिए आपको मिल जाता है। यहाँ अपलोड वाला ऑप्शन में आपको टैप कर देना है। उसके बाद इस चैनल के लिए जो आप जो है आइकॉन लगाना चाहते हैं, यदि आप आइकॉन बनाए हैं तो यहाँ से आपको अपलोड कर देना है। तो यहाँ अपलोड में जैसे ही टैप करते हैं तो आपका यहाँ पर देखिए एल्बम ओपन हो जाता है, आपका मोबाइल का एल्बम। तो जो आप इसमें जो है लगाना चाहते हैं उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पर अपना एक आइकॉन जो चैनल का बनाए हैं उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए इस प्रकार से आपको अपना एडजस्ट कर लेना है। चैनल का जो आइकॉन है उसको अच्छा से आपको एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट यहाँ पर आप कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एडजस्ट करने का आपको ऑप्शन मिल जाता है, क्रॉप करना चाहता है तो क्रॉप भी कर सकते हैं। अब जैसे ही आपका सेट हो जाता है उसके बाद डन में आपको यहाँ पर टैप कर देना है। तो डन में जैसे ही टैप करते हैं देखिए आपका जो है ये लग जाएगा। देखिए यहाँ पर मेरा जो चैनल का पिक्चर है वो लग चुका है। अगर यदि उसके बाद अगर यदि आप चैनल का वाल लगाना चाहते हैं, देखिए बैनर इमेज, बैनर इमेज का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ बैनर इमेज में आप जो बनाए हैं चैनल के लिए वाल बनाए हैं उसको यहाँ पर आपको गैलरी से सेलेक्ट कर लेना है। तो जो पिक्चर आप रखना चाहते हैं एक पिक्चर यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पर जो है एक पिक्चर सेलेक्ट कर लेते हैं। चैनल का बैनर इमेज यहाँ पर सेट कर दिए हैं। देखिए इस प्रकार से ये सेट हो जाएगा। अब चैनल का यदि आप जो है लोगो लगाना चाहते हैं तो उसको भी नीचे में देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है यहाँ वीडियो वाटर मार्क, तो वाटर मार्क को भी आप अपलोड कर सकते हैं। तो ये भी जो है स्क्वायर साइज का वाटर मार्क जो है उसको आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो हम एक वाटर मार्क भी यहाँ पर अपलोड कर देते हैं। देखिए यहाँ पर जो है हम इसको एक वाटर मार्क जो है उसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद डन में टैप करते हैं तो देखिए ये भी आपका लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए बेसिक इन्फो है, तो बेसिक इन्फो में आपको यहाँ पर नेम डाल सकते हैं। अगर यदि आप अपना चैनल के लिए एक हैंडल सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यह हैंडल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हैंडल ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो जो हैंडल अवेलेबल है वो हैंडल यहाँ पर आपको मिल जाएगा। देखिए इस प्रकार से यहाँ पर जो अवेलेबल है। उसके बाद चैनल के यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन को ऐड कर देना है। जो आप इस जो है इस चैनल में जो आप वीडियो डालना चाहते हैं उस वीडियो उस वीडियो से रिलेटेड आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में पूरा आपको डाल देना है इस प्रकार से। तो देखिए हम जो है अपना एक जो है डाल देते हैं डिस्क्रिप्शन। उसके बाद जो है कॉमा देखिए आप और भी अपना चैनल में जो जो वीडियो अपलोड करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। बाकी यहाँ देखिए ऐड लैंग्वेज का ऑप्शन मिल जाता है। एक कॉन्टैक्ट ईमेल यहाँ पर आप नीचे में डाल सकते हैं, जो कॉन्टैक्ट ईमेल है उसको आप यहाँ पर अपना एक डाल सकते हैं। चीज़ सेट करने के बाद देखिए यहाँ पर इस सबको आपको सेव कर देना है। देखिए यहाँ जो है तो अभी सेव का ऑप्शन नहीं आ रहा है क्योंकि मेरा जो हैंडल है हम हैंडल को चेंज किए हुए हैं। तो यहाँ पर जो है ये हैंडल अभी हमको अवेलेबल नहीं है। तो आपको जो अवेलेबल हैंडल है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। देखिए इस प्रकार से ये मैं जो है ये हैंडल मेरा अवेलेबल है तो हम इसी हैंडल को अभी डाल देते हैं। रहेगा देखिए एक जो है पॉपअप में आपको यहाँ पर दिखेगा पब्लिश, तो यहाँ पब्लिश में आपको टैप कर देना है। पब्लिश में जैसे ही टैप करते हैं तो ये सारा चीज़ आपका जो आइकॉन है और जो बैनर इमेज है वो सारा यहाँ पर आपका पब्लिश हो जाएगा, यानी कि आपका चैनल का सेट हो जाएगा वो सारा चीज़। तो देखिए ये जो है अब ये मेरा जो है सारा चीज़ चैनल का ओके हो चुका है। अब आप इसमें अपना वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। तो यही प्रोसेस है। इसी प्रकार से अगर यदि आप नया यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं अपना ईमेल आईडी से तो यही प्रोसेस फॉलो करके आप एक नया चैनल को बना सकते हैं। इससे संबंधित और किसी प्रकार का आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसमें जवाब देने का प्रयास करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और इसी प्रकार वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।